ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। बिना कथा के आपका कोई भी व्रत पूरा नहीं हो सकता है, चाहे आप ekadashi का व्रत रखें या ना रखें, पर इस ekadashi की कथा को जरूर पढ़ें, सुने। नहीं पढ़ पा रहे हैं तो आप इसको चलाकर ही कानों से सुने, उससे ही आपको बहुत सारा लाभ मिलेगा, क्योंकि nirjla ekadashi को मोक्ष प्रदान करने वाला बताया गया है। इस साल 18 जून को ये व्रत रखा जाएगा और ये ekadashi साल भर में आने वाली 24 ekadashi के समान महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दौरान स्नान दान का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। तो आइए जान लेते हैं हम ये nirjla ekadashi की कथा। अगर आप इसे पढ़ पाएँ तो पढ़ें, नहीं पढ़ पाएँ तो आप इसे चला कर रख लें और सुने जरूर। भीमसेन व्यास जी से कहने लगे कि हे पितामह, भ्राता युधिष्ठिर, माता कुंती, द्रौपदी, अर्जुन, नकुल और सहदेव आदि सब ekadashi का व्रत करने को कहते हैं, परंतु महाराज मैं उनसे कहता हूँ कि कि भाई मैं भगवान की पूजा कर सकता हूँ, दान कर सकता हूँ, परंतु मैं भोजन के बिना एक दिन भी, एक समय भी नहीं रह सकता। इस पर व्यास जी कहने लगे कि हे भीमसेन, यदि तुम नरक को बुरा और स्वर्ग को अच्छा समझते हो तो प्रतिमास की दोनों एकादशियों को अन्न मत खाया करो। भीम कहने लगे कि हे पितामह, मैं तो पहले ही कह चुका हूँ कि मैं भूख सहन नहीं कर सकता। यदि वर्ष भर में कोई एक ही व्रत हो तो वह मैं रख सकता हूँ, क्योंकि मेरे पेट में व्रत नाम वाली अग्नि है, सो मैं भोजन किए बिना नहीं रह सकता। भोजन करने से वह शांत रहती है, इसीलिए पूरा उपवास तो क्या, मैं एक समय भी बिना भोजन के लिए मेरे लिए रहना कठिन है। अतः आप मुझे कोई ऐसा व्रत बताइए जो वर्ष में केवल एक बार ही करना पड़े और मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो जाए। श्री व्यास जी कहने लगे कि हे पुत्र, बड़े बड़े ऋषियों ने बहुत ही शास्त्र आदि बनाए हैं जिनसे बिना धन के थोड़े परिश्रम से ही स्वर्ग की प्राप्ति हो जाती है। इसी प्रकार शास्त्रों में दोनों पक्षों की ekadashi को व्रत रखना मुक्ति और मोक्ष के समान माना गया है। व्यास जी के वचन सुनकर भीमसेन नरक में जाने के नाम से भयभीत हो गए और कांप कर कहने लगे कि अब मैं क्या करूं, मास में दो व्रत तो मैं कर ही नहीं सकता, हाँ वर्ष में एक व्रत करने का प्रयत्न अवश्य कर सकता हूँ। अतः वर्ष में एक दिन व्रत करने से यदि मेरी मुक्ति हो जाए, यदि मुझे स्वर्ग और मोक्ष मिल जाए, तो ऐसा कोई व्रत मुझे अवश्य बताइए। यह सुनकर व्यास जी कहने लगे कि वृषभ और मिथुन की संक्रांति के बीच से ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की जो ekadashi आती है उसका नाम है निर्जला। तुम उस ekadashi का व्रत करो। इस ekadashi के व्रत में स्नान और आचमन के सिवा जल वर्जित है। आचमन में भी छः मासे से अधिक जल नहीं होना चाहिए, अन्यथा वह मद्यपान के समान हो जाता है।
इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि भोजन करने से भी व्रत नष्ट हो जाता है। तो इसीलिए सूर्योदय से यदि ekadashi को सूर्योदय से लेकर द्वादशी के सूर्योदय तक जल ग्रहण ना करें तो उसे सारी एकादशियों के व्रत का फल प्राप्त हो जाता है। द्वादशी को सूर्योदय से पहले उठकर स्नान आदि करके ब्राह्मणों को दान आदि देना चाहिए। इसके पश्चात भूखे और सत्पात ब्राह्मण को भोजन कराकर फिर आपको भोजन कर लेना चाहिए। तो इस एक ekadashi के व्रत से इसका पूर इसका फल जो है पूरे वर्ष की संपूर्ण एकादशियों के बराबर होता है। व्यास जी कहने लगे कि हे भीमसेन, यह मुझको स्वयं भगवान ने बताया, इस ekadashi का पुण्य समस्त तीर्थों और दानों से अधिक है। केवल एक दिन मनुष्य निर्जल रहने से पापों से मुक्त हो जाता है। जो मनुष्य nirjla ekadashi का व्रत करते हैं उनकी मृत्यु के समय यमदूत आकर नहीं घेरते, वरन भगवान के पार्षद उन्हें पुष्पक विमान में बिठाकर स्वर्ग को ले जाते हैं। अतः संसार में सबसे श्रेष्ठ nirjla ekadashi का व्रत है, इसलिए यत्न के साथ इस व्रत को करना चाहिए। उस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का उच्चारण करना चाहिए और गोदान करना चाहिए, दान करना चाहिए। इस प्रकार व्यास जी के आज्ञानुसार भीमसेन ने इस व्रत को किया। इसीलिए इस ekadashi को भीमसेनी या पांडव ekadashi भी कहते हैं। निर्जला व्रत करने से पूर्व भगवान से प्रार्थना करें कि हे भगवान, आज मैं निर्जला व्रत करता हूँ, दूसरे दिन भोजन करूँगा, अतः मैं इस व्रत को श्रद्धापूर्वक करूँगा, अतः आपकी कृपा से मेरा यह व्रत संपूर्ण शुभ हो और सब पाप नष्ट हो जाएं। इस दिन जल से भरा हुआ एक घड़ा वस्त्र से ढककर स्वर्ण सहित दान करना चाहिए। तो ekadashi के दिन दान का बहुत ही ज़्यादा महत्व है, जिसमें जल का दान, गर्मी से जुड़ी हुई सारी चीज़ों का दान सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना गया है। तो जो मनुष्य इस व्रत को करते हैं उनको करोड़ फल सोने के दान का फल मिलता है, और जो इस दिन याज्ञिक करते हैं उनका फल तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता है। इस ekadashi के व्रत से मनुष्य विष्णुलोक को प्राप्त होता है। जो मनुष्य इस दिन अन्न खाते हुए चांडाल के समान हुए, वे अंत में नरक में जाते हैं। जिसने nirjla ekadashi का व्रत कर लिया वह चाहे किसी भी पाप का हकदार हो, लेकिन इस व्रत के प्रभाव से वह स्वर्ग जाता है। हे कुंती पुत्र, जो पुरुष या स्त्री श्रद्धापूर्वक इस व्रत को करते हैं उन्हें अग्रलिखित कर्म करने चाहिए। प्रथम भगवान का पूजन, फिर गौदान, ब्राह्मणों को भोजन व दक्षिणा तथा जल से भरे कलश का दान अवश्य करना चाहिए। निर्जला के दिन अन्न, वस्त्र, उपाहन आदि का भी दान करना चाहिए। तो जो मनुष्य भक्तिपूर्वक इस कथा को पढ़ते या सुनते हैं उन्हें निश्चय ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है।
तो इस कथा को nirjla ekadashi के दिन जरूर पढ़ना और सुनना चाहिए। तो कोशिश है आप nirjla ekadashi के दिन व्रत जरूर करें। नहीं कर पाए तो कोशिश करें उस दिन कम से कम आप फलाहार करके ही रहें या जितना कम हो सके उतना आहार करें। भगवान का ही जाप, पूजा पाठ करें। और इसके अलावा सबसे बड़ी चीज़ की और कुछ ना कर पाए और कुछ ना करें, लेकिन आप इस दिन दान जरूर करें। तो जिस चीज़ का भी दान आप कर पाएँ, खास करके जल का दान, अन्न का दान, लोगों की सहायता करना, गर्मी से जुड़ी चीज़ें, छाता, पंखा इत्यादि, जल से भरा कलश, इन चीज़ों का दान करने से आपको व्रत और पूजा के बराबर ही लाभ प्राप्त होगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ व्रत कर लिया और कुछ नहीं किया तो आपको पूरा फल मिल जाएगा। व्रत और पूजा पाठ के साथ साथ आपके अच्छे कर्म, व्यवहार, विचार ही आपको फल के लिए भाग्य बनाते हैं। तो इसलिए अपनी सामर्थ्य अनुसार आप दान जरूर करें और हो सके तो व्रत करें, पूजा पाठ करें और साथ में दान करें। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।